कि दोस्तों आपका मेरे होमगार्णी टेनर में स्वागत है आज मैं आपको बीज से मिरस्ट की पोद लगाना के बारे में बताऊंगा देखे मैंने बीज ले लिए हैं बढ़िया बीज है और यह मेरे मिट्टी लिए है खेद की मिट्टी है सब भी कुछ है खाद भी इसमें सब कुछ है और इसी में पोद आजागी पांच दस बार पोद मेरी आ जाएंगी इसकंदा यह मैं पहला देता हूं यह देखें अब थो अब देखें सबी जंगे फैल गई है अब तो यह दो देखें इसे डग दो थोड़ा सा यह दग गया अब मैं इसको फोड़ा सा पानी डालता हूं इसमें पानी डालना पड़ेगा वाले अब जब इसकी पोड हो जाए गी तो फिर पर पोड लगा के आपको इसकी आगे की ग्रोथ के बारे में बता हूंगा नन्यवाद है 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 लो दोस्तों फोंगानी केरा में आपका शुआ रहत है कि मैंने कुछ घर में ही जो लाल मेंचे पड़ेती उनके भीज निकालके यह लगाए थे या और मैंने एक पंदर जिन पहले लगाए थे देखिए अच्छा फूटिंग हो रही है आगे जैसे जैसे गम अब जो इनकी प्रड़िक्शन होगी जो इसमें ग्रोथ होगी वह मैं आपको दिखातारा है कि देखें दोस्तों मेरे जैसे परोदे नियों लगाए थे यह चाल महीने को उगए चाल निकल्स साड़ तीन महीने को हो गये है अभी इसमें धिरे मैंने इसमें टेम से पाने भ जैसे इसके इसकी ग्रोफ अच्छी हो रही है अब जैसे इस पर मिर्ची आएंगे फूल आएंगे वह भी मैं आपको दिखाऊंगा दन्यवाद मैं देखें में में चोड़े लगाई थे इन चार महीने हो गया हैं इन दिखा अलग अलग अब इन जो है बीज आने का समय फूल आने का समय हो गया है और कभी भी इसमें फूर आसकते हैं फूर आएंगे तो बढ़िया होड़ा तो बीज भी अच्छे आएंगे में को लगता अथी प्रोफिस्स देगाए दोस्तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें तथा आने वाली वीडियो को देखने के लिए बैल आईकॉन बटन धमाना ना भूलें नुश्कार आदाब सस्यकार